नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। आज अत्याधुनिक भारत के निर्माता Raja Ram Mohan Roy की है जयंती। भारत की नींव रखने वाले समाज सुधारक के नाम से पहचाने जाने वाले Raja Ram Mohan Roy की आज जयंती है। लगभग 200 साल पहले उन्होंने जिस आधुनिक भारत की नींव रखने की कोशिश की थी, उस दिशा में देश कुछ ही कदम आगे बढ़ पाया है। आधुनिक भारत के निर्माता और भारतीय पुनर्जागरण के पिता कहलाने वाले Raja Ram Mohan Roy की जयंती के मौके पर भारत के कई दिग्गज नेताओं ने उन्हें याद भी किया है। Raja Ram Mohan Roy, जिन्होंने सती प्रथा को Raja Ram Mohan Roy वही हैं जिन्होंने सती प्रथा का विरोध किया था। उन्होंने महिलाओं के लिए पुरुषों के समान अधिकारों के लिए प्रचार प्रसार किया था, जिसमें उन्होंने पुनर्विवाह का अधिकार और संपत्ति रखने का अधिकार की भी वकालत की थी। Raja Ram Mohan Roy ने समाज को समझने के लिए कई सारे धर्म का अध्ययन भी किया था। साथ ही उन्होंने महिलाओं को शिक्षित करने का अहम योगदान निभाया था। Imphaan से छिहत्तर लोगों की गई जान। चक्रवात तूफान से प्रभावित पश्चिम बंगाल और ओडिशा में कुल मिलाकर छिहत्तर लोगों की जान चली गई है, जिसके बाद प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पश्चिम बंगाल और ओडिशा में चक्रवात की स्थिति का जायजा लेंगे, साथ ही हवाई सर्वेक्षण करेंगे और समीक्षा बैठकों में हिस्सा लेंगे। इससे पहले पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भी अपना बयान जारी करते हुए कहा था कि चक्रवाती तूफान की वजह से राज्य में अब तक छिहत्तर लोगों की जान चली गई है। वहीं प्रधानमंत्री ने राज्यों का दौरा करने और स्थिति का जायजा लेने का अनुरोध करती हूँ, जिसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्थिति का जायजा लेने का फैसला किया है। आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ही देश के अंदर और अंतर्राष्ट्रीय बैठक में covid-19 के इस माहौल में हिस्सा लिया था, मगर आज सत्तावन दिन के बाद एक बार फिर से वो पश्चिम बंगाल, ओडिशा के लिए रवाना होंगे। RBI Governor Shaktikanta Das ने रेपो रेट कटौती का किया ऐलान। RBI Governor Shaktikanta Das ने बीते दिन रेपो रेट कटौती का ऐलान किया है, जिससे कि अब आने वाले समय में लोन लेना और ज्यादा सस्ता हो जाएगा, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि रेपो रेट में शून्य दशमलव चार फीसदी की कटौती की जा रही है। ऐसे में अब रेपो रेट घटकर चार फीसदी पर आ गया है, जो कि पहले चार दशमलव चार फीसदी पर था। हालांकि रिवर्स रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया गया है, इससे तीन दशमलव पांच फीसदी तक बरकरार रखा गया है। वहीं मॉनिटरिंग पॉलिसी कमेटी ने छह में से पांच सदस्य ऐसे थे जिन्होंने रेपो रेट घटाने के पक्ष में वोट दिया था। इतना ही नहीं, RBI Governor Shaktikanta Das ने तीसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अर्थव्यवस्था में तेजी लाने और बैंकिंग सिस्टम में लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए कई उपाय की घोषणा भी की है। नई नौकरियों के मामले में छियालीस फीसदी देखने को मिली गिरावट। covid-19 की वजह से अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से सड़कों पर आ गई है। वहीं पूरे देश में इस समय वित्तीय समस्या चल रही है। इन्हीं सबके बीच औपचारिक क्षेत्र में नई नौकरियों के मामले में फरवरी के मुकाबले मार्च में लगभग छियालीस फीसदी गिरावट दर्ज की गई है। सरकारी डेटा के अनुसार साल दो हज़ार उन्नीस बीस में सरकारी नौकरियों को पैदा करने के मामले में सबसे खराब महीना रहा है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के आंकड़ों के मुताबिक फरवरी में सात लाख पैंतालीस हजार छह सौ पचपन लोगों ने औपचारिक क्षेत्र में नौकरी ज्वाइन की है, जबकि मार्च में यह आंकड़ा गिरकर चार लाख एक हजार नौ सौ उनचास रह गया। वहीं जानकारों की माने तो बंद का असर व्यवसाय पर देखने को मिला है। औपचारिक क्षेत्र का पेरोल एडमिशन बेहद खराब रहा है। वहीं आने वाले समय में रोजगार पैदा करने में छह से आठ महीने का वक्त लग सकता है। विशेषज्ञों का मानना है कि रोजगार पैदा करने में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं।
पच्चीस से घरेलू उड़ानों के लिए टिकट की अधिकतम कीमत हुई तय। ट्रेनों के परिचालन के बाद अब 25 मई से विमानों के उड़ान भी देखने को मिलेगी, जिसकी जानकारी नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने पहले ही दे दी थी। वहीं उन्होंने हाल ही में किए गए प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी बताया है कि सभी उड़ानों का किराया यात्रा में लगने वाले समय के हिसाब से तय किया जाएगा, जिसके तहत सभी उड़ानों के लिए तय किए गए किराए को तीन कैटेगरी में रखा गया है। चालीस से साठ मिनट की उड़ान के लिए पच्चीस सौ से पचहत्तर सौ रुपए किराया होगा। साठ से नब्बे मिनट की उड़ान के लिए तीन हजार से नौ हजार रुपए देने होंगे। वहीं नब्बे से एक सौ बीस मिनट की उड़ान के लिए पैंतीस सौ से दस हजार रुपए किराया लगेगा। इसके साथ ही नागरिक उड्डयन मंत्री ने जानकारी साझा करते हुए यह भी बताया है कि फ्लाइट रूट्स को सात रूट में बांटा गया है, जिसके तहत चालीस मिनट से कम की फ्लाइट चालीस से साठ मिनट, चालीस से नब्बे मिनट, नब्बे से एक सौ बीस मिनट, एक सौ बीस से एक सौ पचास मिनट, डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी मिनट, एक सौ अस्सी से दो सौ दस मिनट की श्रेणी में फ्लाइट को बांटा गया है। लोकल टू ग्लोबल योजना के तहत देश में बने खादी के मास्क। covid-19 की वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे देश को आत्मनिर्भर होने की सलाह दी थी। वहीं इसके तहत वोकल फॉर लोकल और लोकल टू ग्लोबल योजना के तहत काम करने की अपील भी की गई थी, जिसके बाद अब देश भर में लोकप्रिय खादी के मास्क अब तैयार किए गए हैं ताकि इसे ग्लोबल मार्केट तक भेजा जाए। विश्व भर में खादी के मास्क को एक्सपोर्ट किया जाएगा। आपको बता दें, सोलह मई को वाणिज्य मंत्रालय की तरफ से गैर मेडिकल और गैर सर्जिकल सभी तरह के मास्क के निर्यात पर लगी रोक हटाए जाने के बाद से खादी और ग्रामोद्योग कमीशन ने खादी के मास्क बनाने की शुरुआत कर दी है, जिसकी जानकारी देते हुए खादी ग्राम उद्योग ने बताया है कि दो और तीन लेयर वाले फेस मास्क बनाए गए हैं। इनमें सूती और सिल्क दो तरह के खादी इस्तेमाल किए गए हैं। वहीं covid-19 के इस दौर में Khadi mask की मांग में तेजी आई है। देश में अब तक आठ लाख से ज्यादा मास्क बनाने का ऑर्डर मिले हैं। वहीं बंद के बाद सात लाख मास्क देश भर में सप्लाई किए गए हैं और सात दशमलव पांच लाख मास्क प्रशासन को बांटे जा चुके हैं। सरकार ने ड्यूटी के बाद क्वारंटाइन सुविधा को खत्म करने का जारी किया आदेश। covid-19 के इलाज में लगे डॉक्टरों की क्वारंटाइन सुविधा को समाप्त करने का सरकार ने आदेश जारी कर दिया है, जिसके तहत दिल्ली सरकार ने डॉक्टरों और मेडिकल स्टाफ के लिए ड्यूटी के बाद होटल में ठहरने की व्यवस्था को समाप्त किए जाने की बात कही है, जिसके बाद सभी डॉक्टरों ने सरकार के इस फैसले का विरोध किया है। डॉक्टरों का कहना है कि covid-19 के माहौल में ड्यूटी करने के बाद हम अपने घर कैसे जा सकते हैं, इससे उनके घर वालों में covid-19 फैलने की आशंका बढ़ जाती है। हालांकि सभी डॉक्टरों के विरोध को देखते हुए फिलहाल अभी इस आदेश पर एक सप्ताह के लिए रोक लगा दी गई है। वहीं डॉक्टरों ने यह भी साफ कर दिया है कि जब तक सरकार इस आदेश को पूरी तरह वापस नहीं ले लेती तब तक सभी डॉक्टर्स अपना विरोध जारी रखेंगे। वहीं अस्पताल में ड्यूटी के दौरान हाथ पर काला रिबन बांधकर अपना विरोध करेंगे। भोपाल में दुल्हन मिली covid-19 से संक्रमित पैंतीस बारातियों को किया गया आइसोलेट। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में एक बारात में दुल्हन में covid-19 पॉजिटिव पाए जाने के बाद दुल्हन समेत पैंतीस बारातियों को आइसोलेशन में डाल दिया गया है, जिसकी जानकारी मध्य प्रदेश के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि भोपाल के मिसरोद पुलिस थाना इलाके स्थित जाटखेरी में एक नया प्रतिबंधित इलाका बन गया है, जहां पर सतलपुरा गांव के एक बारात आई थी। इस बारात में दुल्हन covid-19 से संक्रमित पाई गई है, जिसके बाद शादी समारोह में शामिल हुए पैंतीस लोगों को आइसोलेशन में डाल दिया गया है। वहीं उन्होंने बताया कि शादी में अनुमति से अधिक लोग शामिल हुए थे। वहीं अब बस के लिए भी रोक लगा दी गई है। अगर अनुमति से ज्यादा लोग शादी में शामिल होते हैं तो उनके खिलाफ सख्त से सख्त कदम उठाए जाने की भी बात कही गई है। भारत बना PPE kit बनाने का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता। covid-19 का प्रभाव जब से बढ़ा है तब से भारत को PPE kit के लिए हमेशा से चीन और दूसरे देश के सामने हाथ फेरते नजर आए हैं, लेकिन अब भारत पूरी तरीके से बदल गया है। सरकार ने इन दो महीनों में चुनौती को अवसर में बदल दिया है। आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पीपीई बॉडी कवर ऑल निर्माता बन गया है, जिसकी जानकारी कपड़ा मंत्रालय की तरफ से बीते दिन जारी की गई है। और साथ ही यह भी कहा गया है कि निजी सुरक्षा उपकरण बॉडी के निर्माण के तहत भारत ने दो महीने के अंतराल में लंबी छलांग लगाई है। पहले स्थान पर फिलहाल चीन है, उसके बाद भारत दूसरे स्थान पर विराजमान हो गया है। आपको बता दें, PPE kit covid-19 के इस माहौल में सभी संक्रमित मरीजों के इलाज में जुटे डॉक्टर्स, नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ व अन्य के उपयोगी साबित होता है। संबित पात्रा ने कांग्रेस को लिया आड़े हाथ। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने बीते दिन राजस्थान की कांग्रेस सरकार की ओर से उत्तर प्रदेश की योगी सरकार को 36 लाख का बिल भेजने के बाद आड़े हाथों लिया है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि कोटा से उत्तर प्रदेश में छात्रों को वापस लाते समय यूपी के कुछ बसों की डीजल की आवश्यकता पड़ गई थी, तो आधी रात को दफ्तर खुलवाकर राजस्थान सरकार ने यूपी सरकार से पहले उन्नीस लाख रुपए लिए और उसके बाद बसों को रवाना होने दिया। बाहर मदद। उसके बाद उन्होंने दूसरे ट्वीट में लिखा कि कोटा में उत्तर प्रदेश के दस हजार छात्र फंसे थे, योगी सरकार ने पांच सौ साठ बसें भेजी, उन्हें लाने के लिए मालूम पड़ा कि बारह हजार छात्र हैं। यूपी सरकार ने राजस्थान सरकार से सत्तर बसों की सहायता ली। प्रियंका वाड्रा ने राजस्थान सरकार ने आज छत्तीस लाख का बिल भेज दिया है। आपको बता दें, राजस्थान राज्य परिवहन ने उत्तर प्रदेश परिवहन को एक पत्र लिखते हुए बिल भुगतान करने की बात कही है। यह बिल कोटा से यूपी लाए गए छात्रों के लिए सत्तर बसें उपलब्ध करवाने की है, जिसके बाद इस पूरे मामले पर बयानबाजी का सिलसिला शुरू हो गया है। Imphaan की वजह से सौरभ गांगुली के घर पर लगे पेड़ का हुआ बुरा हाल। Imphaan तूफान ने पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में काफी ज्यादा बर्बादी की है। पश्चिम बंगाल में इसकी चपेट में आने से छिहत्तर लोगों की जान तक चली गई है। वहीं इस तूफान में बीसीसीआई अध्यक्ष सौरभ गांगुली के आवास से एक आम का पेड़ भी बुरी तरह से प्रभावित हो गया है, जिससे कि हाल ही में सौरभ गांगुली सहारा देते नजर आए हैं, जिसकी तस्वीर उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल से शेयर की है, जिसमें साफ तौर पर यह देखा जा सकता है कि सौरभ गांगुली घर की बालकनी से अन्य लोगों के साथ मिलकर पेड़ को सही करने में लगे हुए हैं। वहीं सौरभ गांगुली ने इस फोटो को शेयर करते हुए लिखा कि घर में लगे आम के पेड़ को उठाना पड़ा, वापस खींचा और फिर ठीक किया है। जिसके बाद सौरभ गांगुली की इस तस्वीर पर कमेंट करके प्रशंसकों ने उनकी हिम्मत की सराहना की है। साथ ही फोटो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से ट्रेंड भी करने लगा है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, घरेलू उड़ानों के लिए समयानुसार टिकट के दर फिक्स करने से कितने संतुष्ट हैं आप? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।